आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, चलिए प्रश्न देखते हैं। X की घात तीन माइनस दो वर्गमूल दो y की घात तीन बराबर है x माइनस वर्गमूल दो y गुणा ए एक्स की घात दो plus B X Y plus C Y की घात दो हो तो दो ए प्लस चार वर्गमूल दो बी माइनस चार सी का मान क्या होगा? ठीक है, तो यहाँ में एक समीकरण दी गई है। समीकरण हमारी है x की घात तीन माइनस दो वर्गमूल दो y की घात तीन, ठीक है, और ये बराबर हमें दिया गया है x माइनस वर्गमूल दो y गुणा ए एक्स की घात दो plus B X Y plus C Y की घात दो के, ठीक है। आप देखिए यहाँ पर इस तरफ अगर यदि आप देखें तो यहाँ a की घात तीन माइनस बी की घात तीन की सर्वसमिका लग सकती है, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पर इसका मान क्या होता है, a माइनस बी पहले कोष्टक में और दूसरे कोष्टक में क्या, a की घात दो plus A B plus B की घात दो, ठीक है। तो उस हिसाब से अगर हम यहाँ देखें तो ये x की x की घात तीन ये किसका घन है, ये x का घन है, ठीक है, और दो की घात दो वर्गमूल दो y की घात तीन ये किसका घन है, ये वर्गमूल दो y का घन है, ठीक है। तो ये बराबर होगा हमारा, यहाँ आपके पास अब a हो गया है x और b हो गया है आपका रूट दो वाई, ठीक है, a x और b हो गया वर्गमूल दो वाई। तो उस हिसाब से अगर इस सूत्र में डालें यहाँ तो ये हो जाएगा x माइनस वर्गमूल दो वाई गुणा x की घात दो प्लस ए बी यानी कि x गुणा वर्गमूल दो वाई, ठीक है, और प्लस वर्गमूल दो वाई की घात दो, ठीक है। तो चलिए इसको और थोड़ा खोल लेते हैं। यहाँ पर क्या आ जाएगा, x माइनस वर्गमूल दो वाई गुणा x की घात दो और ये हो जाएगा हमारा वर्गमूल दो एक्स वाई प्लस वर्गमूल दो का वर्ग कितना होगा दो, और y का वर्ग होगा y का वर्ग, या y का वर्ग होगा y की घात दो, ठीक है। तो ये आ गया हमारे पास। अब अगर हम इसे अपनी दी गई समीकरण से इसकी तुलना करें यहाँ पर, तो देखिए यहाँ पर x माइनस वर्गमूल दो वाई है, यहाँ पर भी x माइनस वर्गमूल दो वाई है। चलिए पहले इसके नीचे ही लिख लेते हैं यहाँ x माइनस वर्गमूल दो वाई, ठीक है, और दूसरे ब्रैकेट में क्या है हमारी दी गई समीकरण में, दूसरे ब्रैकेट में है हमारे पास a की घात ए एक्स की घात दो, ए एक्स की घात दो, इसी तरह बी एक्स वाई, ठीक है, और प्लस सी वाई की घात दो, ठीक है? तो पहला जो हमारा कोष्टक है वो बिल्कुल समान है। दूसरा कोष्टक देखें अगर हम तो यहाँ पर देखिए x की घात दो का गुणांक a है और यहाँ x की घात दो का गुणांक एक है। कुछ नहीं है तो एक होता है गुणांक। तो यहाँ से हम कह सकते हैं तुलना करने पर, तुलना करने पर हमें ए बी सी के मान मिल सकते हैं। तो तुलना करने पर अगर हम देखें यहाँ पर तो ए का मान क्या होगा? एक। बी का मान क्या होगा? देखिए एक्स वाई का गुणांक वो बी का मान होगा। एक्स वाई का गुणांक है वर्गमूल दो, ये बी का मान होगा। और सी किसका मान होगा? वाई की घात दो का गुणांक, यानी कि दो, ठीक है? सी का मान होगा दो हमारे पास। अब हमसे किस व्यंजक का मान पूछा है? दो ए प्लस चार वर्गमूल दो बी। लिख लेते हैं अपना व्यंजन। दो ए प्लस चार वर्गमूल दो बी, ठीक है, और माइनस चार सी, इसका मान हमसे पूछा है। और हमारे पास सभी के मान है, ए बी और सी तीनों के मान है। तो दो दो ए का मतलब दो गुणा एक प्लस चार वर्गमूल दो गुणा बी यानी कि वर्गमूल दो, ठीक है, माइनस चार गुणा दो। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा? दो प्लस चार वर्गमूल दो गुणा दो यानी चार गुणा दो माइनस चार गुणा दो। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा हमारे पास? दो प्लस आठ माइनस आठ, और यहाँ प्लस के आठ से ये माइनस का आठ चला जाएगा। तो यहाँ क्या बचेगा हमारे पास? खाली दो। तो इस व्यंजक का मान होगा दो। अगर हम विकल्प देखें अपने, तो विकल्पों में पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे विकल्प में से दूसरा विकल्प बिल्कुल सही है। धन्यवाद।
Class 6 से 12 से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।